दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि यदि भारत के दो दिग्गज रेसलर का मुकाबला अचानक से WWE रिंग में हो जाता है तो कौन किस पर भारी पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ veer mahan Vs sanga की। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ये दोनों पहले टैग टीम में काम करते थे, लेकिन किसी कारणवश sanga को इंडिया वापस आना पड़ा, मगर veer mahan WWE में ही मौजूद थे। लेकिन अब sanga की वापसी WWE में हो चुकी है और अब ये दोनों सिंगल रेसलर के रूप में काम कर रहे हैं। और अब हमें इन दोनों के बीच मुकाबला रिंग में देखने को मिल सकता है, क्योंकि अब इनके टीम बनने का कोई भी उम्मीद नजर नहीं आ रहा है। तो जाहिर सी बात है कि सिंगल रेसलर के रूप में इनका मुकाबला भी हो सकता है। अगर इनका मुकाबला होता है तो कौन किस पर भारी पड़ेगा। दोस्तों, हम ये बातें बाखूबी कह सकते हैं कि इन दोनों ही रेसलरों में बेशुमार ताकत है और ये दोनों काफ़ी अग्रेसिव भी रहते हैं। और इन दोनों में एक बात और सिमिलर है, वो है इनके मूव्स, जो कि काफ़ी हद तक मिलते जुलते हैं। sanga की एक सबसे अच्छी बात यह है कि उनके पास एक ही प्रकार के काफ़ी सारे मूव्स हैं। स्ट्रेंथ में sanga veer mahan से एक पॉइंट आगे निकल जाएंगे, क्योंकि sanga की हाइट veer mahan से थोड़ी ज़्यादा है। एजिलिटी की बात करें तो veer mahan sanga से काफ़ी ज़्यादा फुर्तीले हैं और वो फ्लाइंग मूव्स भी काफ़ी आसानी से लगा लेते हैं। और उनके पास एक गजब की ओवर पावर है, जिसकी वजह से वो हमेशा एनर्जी में रहते हैं। तो फुर्ती के मामले में veer mahan sanga से आगे निकल जाएंगे। और मूव्स की बात करें तो veer mahan के पास 20 से 25 मूव्स हैं, जिसका इस्तेमाल वो अपने ओपोनेंट से बचने के लिए किया करते हैं। और sanga की बात करें तो एक ही प्रकार के मूव्स को अलग-अलग टाइप में बदल देते हैं और वो इसका इस्तेमाल किसी भी सरफेस पे कर लेते हैं। अब बात करते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू की कि यदि दोनों में भिड़ंत होती है तो किसकी विजय होगी। तो हमारे अनुसार यदि दोनों में मुकाबला होता है तो veer mahan की विजय होगी, क्योंकि फुर्ती और मूव्स दोनों में ही veer mahan sanga से आगे निकल जाएंगे। तो दोस्तों, आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।